नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel. दोस्तों बात करने वाले हैं SSC MTS के कट ऑफ के बारे में। आपको बता दें कि SSC MTS का उत्तर कुंजी ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी हो चुका है। तो ऐसे में आप छात्र एवं छात्राओं की निगाहें इसके कट ऑफ पर टिकी हुई है। आइए हम आपको एक पोस्ट के जरिए समझाते हैं कि SSC MTS का कट ऑफ कितना जा सकता है। आप अपने क्रोम ब्राउज़र को कुछ इस तरीके से ओपन कीजिए और आप यहाँ पर सर्च कीजिएगा सरकारी हंटर। जब आप सरकारी हंटर सर्च करेंगे तो आपको ये तो आपके सामने कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। अब आपको दिख रही है पहले वेबसाइट को ओपन करना है। जब आप इसे ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके से खुलेगा। आपको स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे जाना है। जब आप स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आंसर की में आपको एक पोस्ट दिखाई दे रहा होगा जो कि SSC MTS cut off 2023 के बारे में है। आपको सिंपली इसे ओपन करना है। जब आप इसे ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके से खुलेगा। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं इतने नंबर पाने वाले हो जाओ तैयार, बस इतना जाने वाला है SSC MTS का कट ऑफ। तो सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं, आप पढ़ सकते हैं और सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर बात करें इसके एग्ज़ाम डेट की तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो एग्ज़ाम है वह 2 मई से 19 मई तक और फिर 13 जून से 20 जून 2023 तक विभिन्न केंद्रों पर सफलतापूर्वक आयोजित करवाया गया था। और आप थोड़ा सा और स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसके उत्तर कुंजी के बारे में भी बताया गया है और साथ ही साथ हमने नीचे डायरेक्ट लिंक भी आपको प्रोवाइड किया हुआ है जिसकी मदद से आप अपना आंसर की देख सकते हैं। और, और बात करें अगर SSC MTS के कट ऑफ की तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका कट ऑफ कुछ इस प्रकार से है, तो आप देख सकते हैं। और याद रखें यह एक्सपेक्टेड कट ऑफ है जिसे देखकर आप अपने कट ऑफ का अंदाज़ा लगा सकते हैं। और साथ ही साथ हमने यहाँ पे 3 लिंक आपको प्रदान किया हुआ है, पर क्लिक करके आप अपना कट ऑफ चेक कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।